हाम तोर पर लोग ये मानते थे कि दी यू में चार्टी यूनियन के चुनाव में जो पार्टी दिल्ली में की तक पर तक नसीब होती है वही उसी का समर्थक यूनियन यहाँ जीटता है जेरियू के बारे में इसके उल्टा लोग समझते रहे हैं हम लोग की बड़ी यूरिशिटी थी कि मोदी जी के ढ़ाई साल हो गए विद्याथी परिशन का सब्ता वाला सब्ता के नसा वाला रूप भी दियू के लोग देखे हैं कि यह डर बना हुआ था कि वो लोग ही जीते हैं लेकिन जब यह रिजट आया तो पूरे देश में एक संदेश गया तो उसके लिए मैं आपको बढ़ाई देता हूं विद्याथी परिशत को मुझकी खानी परिए एक विजट और आया है आज देश को नांदेश का उसका भी उतना ही अच्छा संदेश है तुरे देश को हैटराबाद से करीब 100 किलो मिटर दूर वो जगह है गुरु गोविद्शीन का निधन वही हुआ था और हैटराबाद निजाम के राज ने वो सामिल था नांदेश आउट अफ एटीवन शिक्स्टी नाइन सीट पर जहाँ वीजेपी का तब जहाँ था वो दो तिहाई ज्यादेश भी कांडरेश वहां जीती है और इसमें और एक सब्रिफेकेंट बात हुई है कि पिछले चुनाओं में वहां पंद्रह एक वैसी सहाब है मुसल्मानों के लिडर है कहते हैं और निजाम की बनाई हुई पार्टी है अपनी जो निजाम भागने लगे तो अपनी विरासत अपना सब सब चीजी नहीं को देखे गए थे पंद्रह उनके महादगर परिशत के कार्पूरेटर जिते थे वो उनका भी सफाया हो गया मैं इस बार का जिकर इसलिए कर रहा हुई कि आज जिस समस्या से ये मुल्क दोचार हो रहा है और एक खौफ का और एक बेचैनी का आलम है पूरे मुल्क में वो आजादी के बाद तो नया है लेकिन बट्वारे के समय च्यारीस सैंतालीस में इसी तरह का मंज़र था इस मुल्क में उस समय भी लोग लड़ रहे थे या रिशर्ट से स्कॉलर इसमें कई लोग होगे कई लोग इसमें प्रोफेसर डाक्टर होंगे उनको देखना चाहिए कि उस समय भी जो बहुमत जन्ता थी वो इस फिरकापरस स्यासत सांपरदाइक स्यासत उस समय तो हिंदू महासवार थी उस समय तो आरेसेस था ये बीजेपी नहीं थी ये जन्संग नहीं था तो उस समय भी मजहग की बुनियाद पर इस मुल्ग को यहां की जन्ता को बातने की कोशिस हो रही थी दंगे और फसाद हो रहे थी मुल्ग का बटवारा मजहग की बुनियाद पर ठावी का धार पर हो इसकी वकालत हो रही थी हिंदु महसभा अगर कर रही थी तो मुस्लिम लीड भी कर रहा था मिस्टर जिन्ना भी कर रहा थी लेकिन मिस्टर जिन्ना के खलाफ भी लोग थे आप जाकर के तीम पूर्ति लाइबरेजी में वो अभी रेकर्ड है पढ़ लिजिए कि 1940 में यहां 40,000 उसलमाद और वो कोई राजे रजवारे नबाब नहीं थे मुस्लिम लीड जो पार्टी थी वो राजे रजवारों नबाबों बड़े अमीर उम्रा लोगों की पार्टी थी आप जानते हैं उसके पहले सब को वोटिंग राइट नहीं था वोटिंग राइट उनको था जिनके पास इतनी कास्तकारी थी इतना रेक मलगुजारी देते थे बंदू की लाइशेंस थी था वहादू राय वहादू थे उनको वोटिंग राइट था तो आजादी के बाद मिला तो उस समय भी 40,000 लोग इतनी गाड़िया नहीं थी ये रैली इतनी बड़ी-बड़ी वो तो चोधरी-चरण सी साथ में थे सरजादो जी ये बताएं ने उनके समय से या तो फिर कॉमिनिस्क पार्टियों के लोग सीतारां ये चुटी साथ बताएं वो आपकों मुपई में वो अहंदावाद में इस तरह की इस्टियल सेंटर से बड़ी-बड़ी रहनी हो का इतिहास मिलता है लेकिन दिल्ली में 40,000 लोग वो वेटिस इंटेलिजन्स की रिपो हम भार्किये हैं हम हिंदुस्टाणी हैं हमारा मजग जुदा जुदा हो सकता है लेकिन हमारी कौम एक है हमारी नैचनलिकी एक है हमारा राश्क्री उसमें दिल्लों पे लेकिन इधर भी इधर भी सब कुछ लोगों को बैचाहिनी की मुल्क का बटवारा हुआ खारें तुन अगा फार खार गांधी का पैर पकड़ते रहे रोते रहे चीखते रहे कहते रहे कि हमको उन धेडियों के सामने तुम्मत मे ठेको जिसका नाम पाकिस्तान है और जिसका नाम मुश्रिक दिख है जो कि मुझे बारा हुआ मुझे आजाज की वो तवारी थी स्पीच जो यहां का जामा मसिद अभी बरकरार है वहाँ वो हुई लेकिन उनकी कोई सुनने वाला नहीं था तो यह धारा रही है और उससे पहले की धारा रही है बहां तुसार जफर क्या जुनाह था बहादुर साज जफर का बहादुर साज जफर ने लिखा काजिमों में बूर रहेगी जब तलक इमान की तब तक तो लंदन तक तेख चलती रहेगी इंडोस्तान की यह बहादुर साज जफर ने लिखा लिपशी ने लिखा सर पर उसी की तमन्ना अब तमारे दिल में है देखना है बाजुए जोर कितना बाजुए कातील में है बेटी सच ने समझा ये खतरना कान्वी है ये एंग्रेजू के खलाब भणका रहा है हिंदू-मुस्लिम एक तर्शी बात कर रहा है तमाम हिदू-मुस्लिम राजे लोगों ने नेताओं ने इसको अपना नेता मान लिया है अंग्रेजू सिल्टने के लिए इसको गृफ्तार करके रणओन ले जाते है और वहाँ पर उसको ठासी पर चड़ा दिया जाता है उसको वहां तासे पर चढ़ा करके उसकी हट्टी पसली भी नहीं मचे उपर से नमक के बोरे रख दिये जाते हैं कितना पत्दसीन है जफर दोगत जमी भी नहीं मिली वे यार ने वो तरपता रहा कि अपने मतर में आज वैसे लोगों को भी शक्की मिगाह से देख करके उस रवायत को आगे महाने वाले लोगों को भी बगर में आप रिसर्च की किये रिसर्चे स्कॉलर आप में है इतिहास ने भी उनके साथ माइशाती की है इतिहास के भी प्रोफेसर होंगे नए ने रिसर्च स्कालो कोना भाए, यहां से साफ किलो מीटर दूर मैवाद का इलागा है मैवाद मेवाती मुसल्माओं ते 1527 इस्वी में अभी खान्मा के मैदान मे राजस्थान में है, वो खान्मा का मैदान महापार 15,527 को 12,000 मेवाती मुसल्मानों ने बाबर की सेना के साथ लड़ाई की और वही पर सही हुए आज जानते हैं इतिहास पढ़ने वाले लोग कि बाबर पहली दफ़ा कार्थूस और बंदूप लेकर के तोप लेकर के हंदोस्तान की सरजमीन पर आया था उसके पहले हंदोस्तान की सरजमीन पर भारत की भूमे पर रवाइति एक परमपरादन शथ्यारों से लड़ाई होती वो लड़ा उसने पीश कैने लुकाई सबी लोग जानते हैं कि बाबर को इस देश में बुलाने वाला कोई मुसल्मान नहीं था आजानते हैं किसमें बुलाया लेकिन क्या हो रहा है बाबर की अवलादे अवलादों भारत छोड़े उस मेवाद के राके में ये हडिया और तसला उभार उधार करके देखते हैं कि बिर्यानी में कहीं भीव तो नहीं है उनको पकड़ करके जुनाइप को पकड़ करके नजीब को यहां से भी उसे ले जाकर के पहलुठा को यह सब क्या हो रहा है तो इस तरह से हिंदू में मुसल्मानों में कुछ लोग हो सकते हैं डलत हो सकते हैं उनके ख़ला वो समाज ल हिंदुस तमाम संपरदाइद नहीं है उसी तरह से मुझरमाली तमाम संपरदाइद नहीं हो सकते। देश के लिए महबब चक्को है तो इस गुनियाद पर यह सक्क की बिमारी जो है ऐसी बिमारी है दोस्तों यह सक्क की बिमारी कि इसका एलाजास तब दुनिया के कोई नहीं निकला और यही सक्ष संदेश इनका सबसे बड़ा हथियार है ये पैदा करके ये खुआ पैदा करके ये इनकी राजमीद चलती है ये सक्की बिमारी ऐसी है कि अगर भाई भाई में संदेव पैदा हो जाए सक्क हो जाए तो एक भाई दूसरे भाई के उनका प्यासा हो जाता है मिया बीबी में सफ पैदा हो जाया तू तलाग हो जाए ये समुधायों के बीच आपको ये जाग के बीच की भी राजमीद कर रहे हैं पहले तो ये जाने जाते थे कि सिर्फ धरम की राजमीद करते हैं लेकिन आपको ये जाग की ही राजबी करते है तो इसलिए हम कहना चाहें ये सरजादों जी है सिताराम ये चुरी शाहब है हमने अपनी एक पीड़ा जताई है कि इस पूरे देश में किस तरह के खौफ का और आतंग का महौल है उसी तरह से धालिकों में भी उसी तरह का खौफ का महौल है उसी तरह से तमाम गरीब लोग उनके रोजी रुजगार गोटी पराफट है परेशान है अब जरूरत इस बात किया है कि मौदवार निकले अपनी इंवर्शिटी से चुनाओं में जीत करें इसी से काम चलने वाला नहीं है इस उमर में सरजादों जीने जिस तरह से लर्कारा है और जिस तरह से कुर्बादी के साथ आये है और पूरे देश के लोग ये जो साजी बिरासत है मैंने इन बातों का जिक्री सिर्फ इस लिए किया है कि ये साजी बिरासत का क्या मत्यव है इस देश को हिंदु, मसल्मान, सिख, इसाई, तमाम लोगों ने मिल के बनाया है और तमाम लोगों के को एक जूट हो करके आओ उसमें यूओकों को आगे की भूमिका निभानी है हम समझते हैं कि आप इस अपनी भूमिका को समझ रहे हैं हुने इसी लिए इस तरह के पिशय पर ज्वलंत मुद्धे पर आपने ये बुलाई है मैठक ये सम्मेलन बुलाया है इस पर जरूर गौर करेंगे और एक उमीद की तरह आपको पुरा देश क्योंकि सरजादोजी को या सिताराम येचिरी साथ इस तरह के लोगों को या मनोल जाजी को इन लोगों को ताकत तभी मिलेगी जब यूआ पिड़ी आगे आएगा आगे आए और जरूर आगे आए इसी उमीद के साथ हम अपनी बात खत्म करते हैं बहुत को शुक्रिया अगा